नमस्कार प्रदेश की एहम खबरें लेकर हाजर है सुजस आवाज राजस्थान नमस्कार आज की सुर्खिया अरिंदम और सलिहा के साथ प्रगती के पत पर बढ़ते राजस्थान ने आज फिर कीर्तिमान बनाया है महंगाई से राहत देने में राजस्थान ने रचा है इतिहास महंगाई राहत कैम्प का तीन करोडवा कार्ड आज उदैपुर में जारी हुआ मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने गंगुकुंड परिसर में आयूजित महंगाई राहत कैम्प में लाभार्थी नफीसा बानो को ये गारंटी कार्ड सौपा और बदहाई दी साथी सीम ने और भी लाभार्थियों को गारंटी कार्ड सौपे और उनसे बातचीत की इस दोरान उन्होंने दूसरों को भी इन योजनाओं का लाभ उठाने के लिए प्रोच साहित किया मुख्यमंत्री ने गंगुकुंड में इंद्रा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना के लाभार्थियों को पचास-पचास हजार रुपे के चेक सौपे उन्होंने प्रशासन शहरों के संग अभियान के तहट 11 लोगों को पट्टे भी दिये सीम ने राजस्थान सहकारी ग्रामीर आजविकार रण योजना के चेक भी प्रदान किये मुख्यमंत्री ने आम लोगों से राहत कैम्पों का लाभ उठाने की बात कही इसके साथ ही आपको ये भी बता दें कि अब तक 3,10,53,000 से ज्यादा गैरेंटी कार्ट बांटे जा चुके हैं और 68,86,000 परिवार लाभानवित हो चुके हैं मुख्यमंत्री महंगाई राहत कैम्प और प्रशासन शहरों के संग और गावों के संग अभियान के तहट लग रहे शिविरों का लगातार अवलोकन कर रहे हैं इसी सिलसिले में मुख्यमंत्री आज मावली पहुंचे। उन्होंने मावली को नगर पाली का बनाने की घोशना की। मावली को छेसी दो मावली को बनाने की घोशना करता हूँ। बादचीत में सीम ने कहा। नराज्टान का महत्र बढ़ता जा रहा है। बढ़ना चाहिए जो मैं कहारा हूँ। दो यदा तीस हमारा टार्गेट होना चाहिए प्रदेश वासिए को मेरा के लेकर नहीं। इसके बाद सीम भीलवारा पहुंचे उनका जिले के कोठड़ी पंचायत समिती के बिशुनिया गाउं में महगाई राहत शिविर का जैज़ा लेने के जायज़ा लेने के लेकर नहीं। आप सभी जानते हैं कि राज़भर में चल रहे हैं महगाई राहत कैमपों के प्रती लोगों का खासा उत्साह देखा जा रहा है और इन कैमपों में भीड उमड रही है। इनी कैमपों की कुछ कहानिया हमारी सहयोगी मेधा से। अब हर चहरे पर है मुसकान, हर प्रदेश वासी को मिल रही राहत की गारंटी। बार्मेर जिले की रहने वाली मती देवी को मिला आठ योजनाओं का लाब। उन्होंने बताया कि ये फाइदा उनके लिए किसी वर्दान से कम नहीं है। महंगाई से गरेलू गर्खर्च अधिक होने के कारण कई बार तो जरूरत की चीज़े लाना भी मुश्किल था। लेकिन अब निशुलक राशन, बिजली और पैंशन जैसी योजनाओं से उन्हें काफी राहत मिली है। महंगाई राहत कैंट तो बुढ़ापे का भी सहारा बन रहे है। श्री गंगानगर की रहने वाली सत्तर वर्षिय परमेश्वरी देवी को आठ योजनाओं का फायदा मिला। उन्होंने बताया कि उनकी चार बेटे हैं लेकिन सभी अलग रहते हैं। प्रशी के लिए भी भूमी नहीं हैं ऐसे में उनका जीवन यापन करना बहुत कठिन है। इन गारंटी कार्डू पर उन्होंने मुख्यमंत्री का आभार जताया। अब आपको बताते हैं बारा शबडा की रहने वाली केदारी देवी के बारे में। महेंगाई राहत कैम्पो में उन्हें भी साथ योजनाओं का लाब मिला। मुख्यमंत्री की इस अनूठी पहल पर वे काफी खुश है। इनके साथ ही महेंगाई राहत कैम्पो में दिव्यांग जनों को स्कूटी का वित्रण भी किया जा रहा है। और तो और किशनपुरा की रहने वाली शार्दा देवी बताती हैं कि उनकी बेटी मंजू की शादी के लिए 41,000 रुपे की सहेताराशी भी उन्हें मिल चुकी है। इन सभी को तो महेंगाई राहत कैम्पो में योजनाओं का लाब मिल चुका है। अब बारी है आपकी। अगर आपने अब तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है तो जल्द ही अपने नजदी की महेंगाई राहत कैम्प में जाएं और रजिस्ट्रेशन करवाएं। ये कैम्प 30 जून तक चलेंगे। सुझसावाज रजिस्थान से मेधा। प्रदेश के सरकारी स्कूलों में पहली से आठवी कक्षा तक के विद्यार्ती नए शैक्षनिक सत्र से अब रोजाना दूद पिएंगे। मुख्यमंत्री ने बाल गोपाल योजना के तहट रोजाना दूद उपलब्द कराने के लिए 864 करोड रुपए के बजट को मन्जूरी दी है। विद्यार्तियों के पोशन में व्रदी और आविशक मैक्रो और माइक्रो नूट्रेंस की पूर्ती के लिए मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना 29 नॉवंबर 2022 से शुरू की गई थी। इस योजना में कक्षच एक से पांच तक के विद्यार्तियों को 150 एमल दूद उपलप्त करवाया जा रहा है। ये कहना है शिक्षा मंत्री डॉक्टर बीडी कल्ला का। वे जैपूर के शिक्षा संकुल में सिनेमा औन वील्स का अउलोकन कर रहे थे। उन्होंने कहा कि प्रदेश के सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे एक लाख नौ हजार विद्यार्तियों को इस कारिक्रम के माध्यम से जीवन उपियोगी शिक्षाद दी जा चुकी है। गोरतलब है कि कॉर्परेट सोशल रिस्पॉंसिबिलिटी के तहट 2020 से चल रहे इस कारिक्रम में चातर चातराओं को आडियो वीजूल माध्यम से नैतिक शिक्षाद दी जाती है। कोटा, बूंदी और बाराजिलों में नहरों, वित्रिकाओं और माइनरों को और मजबूत बनाया जाएगा। मुख्यमंत्री ने 406 किलोमिटर की पक्की लाइनिंग और खेट सुधार कामों के प्रिस्ताफ को मनजूरी दी है। ऐसे सत्रह कामों में 367 करोड 17 लाख रुपए खर्चोंगे, इनमें चालू वित्तवर्ष में 38 करोड 72 लाख रुपए व्याय किये जाएंगे। शिगहलोत की स्वीकृती से सेचाई जल नहरों की लाइनिंग और नहरी तंत्र की सररचनाएं सशक्त होंगी। नहरों और वित्रिकाओं से पानी का रिसाव भी नहीं होगा। गरतलब है कि मुख्यमंत्री ने इस बार के बजट में इस बारे में खूशना की थी। प्रदेश में मौसमी बीमारियों की रोक्ताम और जिलो में की जाने वाली गतिविधियों की विश्तरित जानकारी देने के उद्देशे से वीडियो कानफरेंसिंग के माध्यम से प्रशिक्षण सत्र आयोजित किया गया। इस प्रशिक्षण में विशेश कर Health and Wellness Centers पर कारे रत नवन्यूक्त सामुदाईक स्वास्ति अधिकारियों और Public Health Nurse ने भाग लिया। अब सुनिये जिलू का Round Up नागौर के देगाना में मिला लीथियम का भंडार। भारतिय भूब एग्यानिक सर्वेक्षण ने कहा है कि इससे देश में लीथियम की 80% मांग को पूरा किया जा सकता है। देश में लीथियम के उत्पादन से इलेक्ट्रिक वहनों की लागत में भारी कमी आने का अनुमान है। अजमेर जिले में काजीपुरा की गंगा वैभाव घाटी को पर्यटन स्थल के रूप में विक्सित किया जा रहा है। मुखिमंत्री के निर्देश पर आर्टीडीसी के सहयोग से यहां ट्रैकिंग स्ट्रिप और संसेट पॉइंट का निर्मान कर दिया गया है। अब आर्टीडीसी अध्यक्ष धर्मेंदर राठोर ने मुखिमंत्री से यहां लेपर्ट सफारी बनाने का आग्रह किया है। उन्होंने कहा कि इससे अजमेर में नया पर्यटन स्थल बनेगा और पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। जालोर जिले का मशूर सनरक्षित समारक तोप खाना कल से परिटकों के लिए सुबह नौ बजे से रात नौ बजे तक खुला रहेगा। राधरी परिटन को बढ़ावा देने के लिए राज़पुरा तत्व और संग्राले विभागनी ये निर्ने लिया है। पाली जिले के रोहट पंचायत समिती के दो गावों सिंधरी और दूदली के आंगनबाडी केंद्रों तक बिजली पहुचा दी गई है। इससे बच्चों और महिलाओं को बड़ी राहत मिली है। महिला और बालविकास परियोजना के कार्मिकों ने प्रशासन गाउं के संग शिविर में ये समस्या बताई थी। इस पर उपखंड और विकास अधिकारी ने ततकाल कदम उठाया और बिजली निगम ने विद्युत करेक्शन देकर मीटर लगवा दिये। आरियो आईडिपी की सामुदाइक जागरूकता और जन्त सहबा की ताइकाई ने सीकर जिले में रभनातपुरा के एक स्कूल में जागरूकता कारिक्रम किया। इसमें विद्यार्थियों को सीवरिच प्रणाली के बारे में बताया गया और हाईजिन के लाप समझाये गये। प्रणाली के दिले सथने समराक संदेजों में जिलारी के लिद्यारूकता द्राथियों के लिद्यार्थियों के लिद्यार्थियों …